आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ साउथ इंडिया की popular Pongal special recipe brinjal gothsu की रेसिपी, जिसे खाया जाता है इडली, डोसे और प्लेन राइस के साथ। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो एक बार आप भी इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं। इसे बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए एक मीडियम साइज़ का भरते वाला बैंगन, दो मीडियम साइज़ के टमाटर हमें चाहिए और एक गांठ हमें लहसुन की चाहिए, जिन्हें हम सारी चीज़ों को सबसे पहले भून लेंगे। तो सबसे पहले गैस का फ्लेम कर लेंगे ऑन और मीडियम हम फ्लेम रखेंगे गैस का यहाँ पर। और हमने बैंगन में अच्छे से ऑयलिंग कर ली है, जैसे लिट्टी चोखा के लिए करते हैं ना, बैंगन को हम लोग भूनते हैं, उसी तरीके से हमें यहाँ पर बैंगन को भून लेना है। तो ये आप देख सकते हैं बैंगन हमारा बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है, हर तरफ से हमने इसे पलट के अच्छे से सेक लिया था। इसी तरीके से अब हम टमाटर को भी यहाँ पे पलट पलट के सेकेंगे और जब टमाटर और बैंगन बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए तब हम इसे निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें सेक लेना है इन्हें। और साथ में हमने यहाँ पर लिया है ये थोड़ा सा गार्लिक, इसे भी हम यहाँ पर भून लेंगे। बैंगन, टमाटर और गार्लिक जो हमने भून लिया था उसे अच्छे से पील करके हमें इस तरीके से मैश कर लेना है। आप चाहे तो मैशर से भी ये प्रोसेस कर सकते हैं। और ये देखिए ये एक अच्छा सा पेस्ट हमारा यहाँ पर तैयार हो गया है तीनों चीज़ों का, टमाटर, बैंगन और गार्लिक का। तो यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ की इमली की बॉल प्रिपेयर करके उसका पल्प निकाल करके ये इमली का पानी तैयार कर लिया है। इसमें मैं यहाँ कुछ मसाले ऐड कर रही हूँ। हाफ टेबल स्पून मैंने यहाँ हल्दी का ऐड कर दिया है। साथ में मैं यहाँ पर ऐड करने जा रही हूँ टू टेबल स्पून सांभर पाउडर के। सांभर पाउडर को ऐड कर देने के बाद स्वादानुसार नमक मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ और तीन पिंच मैं यहाँ पर हींग के ऐड कर रही हूँ। इसके बाद हम सारे मसालों को इमली के पानी में अच्छे से मिला लेंगे। इस तरीके से हमें अच्छे से विस्क करके इन सारी चीज़ों को मिला लेना है। इसके बाद हमने कढ़ाई में ऐड किया एक टेबलस्पून ऑयल। ऑयल के गर्म होते ही मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ एक छोटा बारीक कटा प्याज, साथ में तीन से चार हरी मिर्च। अब हम इन्हें चला लेंगे यहाँ पर और साथ में मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा कड़ी पत्ता और इसे भी हम यहाँ पर चला लेंगे। प्याज को लगभग दो मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम में भून लेने के बाद मैं इसमें ऐड करने जा रही हूँ जो हमने बैंगन, टमाटर और लहसुन का एक पेस्ट तैयार कर लिया था भून करके, वो सारा पेस्ट हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। बैंगन टमाटर को प्याज के साथ डाल देने के बाद हमें लगभग दो मिनट तक इसे मीडियम फ्लेम पे थोड़ा सा भून लेना है। तो ये सारा पेस्ट इसमें ऐड करके अब हम इसे चला लेंगे और मीडियम टू लो फ्लेम में लगभग दो मिनट तक हम इसे भून लेंगे।
इसके साथ मैं यहाँ पर ऐड करने जा रही हूँ थोड़ा सा नमक, क्योंकि नमक को हमने इमली का पानी प्रिपेयर करते वक्त भी ऐड किया था, तो उस चीज़ का ध्यान रखते हुए ही आप यहाँ पर नमक ऐड करें। मिला लेंगे अब हम इसे अच्छे से। इसके साथ मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ मसालों का और इमली का जो हमने यहाँ पर पानी तैयार कर लिया था वो हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। मिला लेंगे इसे अच्छे से और इसके बाद मैं थोड़ा सा और पानी यहाँ ऐड कर रही हूँ। तो जितनी आपको कंसिस्टेंसी चाहिए हो उस हिसाब से आप इसकी ग्रेवी प्रिपेयर कर लें। तो जैसे ही इसमें एक बॉयल आना स्टार्ट हो जाए हम यहाँ पर ऐड करेंगे थोड़ा सा कोकोनट मिल्क। तो ये यहाँ पर मैं कोकोनट मिल्क ऐड कर रही हूँ। कोकोनट मिल्क को ऐड कर देने के बाद हम इसे अच्छे से मिला लेंगे ग्रेवी में और इसके बाद हम इसका तड़का प्रिपेयर करेंगे। तो ये यहाँ पर हमने तड़का प्रिपेयर कर लिया है। ऑयल में हमने यहाँ पे मस्टर्ड सीड्स डाल दी है और चार सूखी लाल मिर्च। इन्हें इसमें ऐड कर देने के बाद इसे अच्छे से मिला लेंगे और आखिर में इसमें ऐड करेंगे हरा पत्ता धनिया का। तो रेसिपी हमारी बिल्कुल तैयार है एक बॉयल आ जाने के बाद सर्व करने के लिए। तो सर्व कीजिए आप इस मज़ेदार रेसिपी को प्लेन राइस के साथ। ये प्लेन राइस के साथ बहुत अच्छी लगती है और इडली डोसे के साथ भी आप इस रेसिपी को खा सकते हैं। तो एक बार इस रेसिपी को आप इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें। मुझे पूरा यकीन है जिन लोगों को बैंगन पसंद नहीं है वो इस रेसिपी को ज़रूर पसंद करेंगे। वीडियो और रेसिपी अगर आपको पसंद आए हो तो इसे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस वीडियो को शेयर कीजिएगा।